वोट पाया, कौन कितना आगे है, ये अहम जानकारी देंगे। चार खास मेहमान लगातार हमारे साथ बने हुए हैं आंकड़ा देने के लिए। लक्ष्मी।
बिल्कुल राहुल, मेरे साथ कुछ खास मेहमान भी जुड़े हुए हैं। मैं इस बीच सिटी सेंटर पर मौजूद हूं, जहां पर मैं ये जानने की कोशिश करूंगी कि वाकई इस बार का जो निकाय चुनाव है बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है, बेहद अहम हो जाता है। और जो आपने भी जानकारी दी, निश्चित तौर पर जहां से शुरुआत की थी प्रचार की सीएम आदित्यनाथ योगी ने, वहां से ही उनकी जीत की भी शुरुआत हो चुकी है, यानी अयोध्या से बीजेपी जीत चुकी है। ये अपडेट फिलहाल है। मेरे साथ राखी अग्रवाल जी हैं, मैं इनसे भी ये जानने की कोशिश करूंगी कि जो लगातार बढ़त मिल रही है बीजेपी की, जो नतीजे देखने को मिल रहे हैं, इसको ये लोग किस तरीके से देख रहे हैं, इनका क्या कहना है और आने वाले मेयर से ये लोग क्या चाहते हैं। राखी जी क्या कहेंगी?
लक्ष्मी जी, मैं इस चीज़ को बहुत ही सकारात्मक तरीके से देख रही हूँ, क्योंकि केंद्र में भी हमारी बीजेपी सरकार है, स्टेट में ही बीजेपी सरकार है, और अगर अब हमारे सिटी सरकार भी अगर बीजेपी की होगी तो जो एक कारण बहुत दिया जाता है कि क्योंकि हमें सपोर्ट नहीं मिला केंद्र का या स्टेट का, इसलिए हम अपने कार्य करने में अक्षम रहे, हम कार्य नहीं कर पाए, तो वो एक बहाना नहीं ले पाएंगे। ये त्रासदी हम दिल्ली में देख रहे हैं कि किस प्रकार दिल्ली सरकार लेफ्टिनेंट गवर्नर, केंद्र और दिल्ली की जो स्टेट गवर्नमेंट है उसमें फंसी हुई है और इस वजह से वो अपने कामों को चाहते हुए भी नहीं कर पा रहे हैं और इस वजह से पिस कौन रहा है, हमारी आम जनता पिस रही है।
हाँ। यानी जनता पूरी तरीके से देखना चाहती है कि अगर आप जमीन से लेकर आसमान तक हैं तो क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं।
बिल्कुल, यूनिटी ऑफ कमांड अगर एक हो गई है तो फिर कैसे काम हो सकता है?
चलिए, मेरे साथ इस बीच कुंवर के के सिंह जी भी हैं, गोरखपुर से हैं, सीएम योगी के क्षेत्र से हैं। आखिर वहां पर भी लगातार बीजेपी के मेयर का कब्जा रहा है अब तक, और इस बार भी संकेत बन रहे हैं, जो कि के के सिंह का कहना है कि इस बार भी संकेत बीजेपी के पक्ष में ही है। अच्छा, इतने दिन से वहां पर बीजेपी की मेयर यानी सिटी सरकार थी, तो वहां पर क्या आप डेवलपमेंट देख रहे थे?
देखिए, कई सालों से सुनते आ रहे थे कि हमारी सरकार प्रदेश में नहीं है, प्रदेश में नहीं है, सेंट्रल में नहीं है। इस बार तो सेंट्रल में भी है, प्रदेश में भी है। सीएम साहब खुद गोरखपुर से सांसद रह चुके हैं, तो उम्मीद तो गोरखपुर में समस्याओं का भंडार है। आप जहां जाओगे, जिस दिशा में देखना चाहते हो, सिर्फ समस्या है, निदान अभी तक नहीं हुआ है। तो हम इस बार उम्मीद करते हैं कि सरकार आपकी है, आप स्वयं मुख्यमंत्री हैं। इस बार आप जो कूड़ा का परेशानी थी, पानी लगने की परेशानी थी, अब आपको बता दूं, अगर आज एक घंटा बारिश हो जाए तो गोरखपुर के गोलघर, विजय चौक, ये जो कि पॉश एरिया है, जमाजम पा, पानी से भर जाता है। तो हम उम्मीद करते हैं कि अब योगी जी और बीजेपी वाले और कोई भी ये नहीं कह सकेगा क्या कि बच जाएगा कि हमारी सरकार नहीं है।
बिल्कुल, क्योंकि प्रदेश में भी है, देश में भी है और सिटी में भी आ गई है, तो निश्चित तौर पर जनता जो इतना माइंडेड दे रही है, इसके पीछे एक रीजन भी है, एक बहुत बड़ी उम्मीद भी है, और ये देखना भी चाहती है कि क्या बहानेबाजी के लिए ही ये सब कहा जा रहा था या फिर वाकई अगर हम इनको मौका देते हैं तो हमारे शहर की तस्वीर बदलेगी। मेरे साथ सुशील कुमार जी जुड़े हुए हैं, लखनऊ से हैं, डॉक्टर हैं, इनके पास भी जाना चाहूंगी। सुशील जी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, आप तो डॉक्टर हैं, निश्चित तौर पर आप देखते होंगे कि लखनऊ के कितने मरीज आपके पास पहुंचते होंगे। जब बारिश होती है तो, तो फिर लाइन लग जाती है।
तो मेरा कहना यह है कि नगर निगम के लिए मूलभूत जो इन लोगों को सुविधाएं देनी चाहिए लोगों को, क्या आप देख पा रहे हैं कि यहाँ का मेयर वो सब दे रहा है? क्योंकि चार बार यानी 20 साल से यहाँ पर बीजेपी की सिटी सरकार थी, उसमें आपने कितना डेवलपमेंट देखा और अब भी आप देख रहे हैं कि बीजेपी के पाले में ही सब चीज जा रही है, तो क्या उम्मीद करते हैं?
अब हम बेहतर उम्मीद करते हैं आने वाली सिटी सरकार से बेहतर उम्मीद इसलिए कर सकते हैं कि पिछली गवर्नमेंट पिछले टाइम जो है लखनऊ के मेयर साहब कहा करते थे कि हमको बजट एलोकेशन नहीं होता है, सरकार हमारी नहीं है। तो इस बार तो सरकार इनकी है, प्रदेश में भी है, केंद्र में भी है। तो हम ये उम्मीद करते हैं कि लखनऊ की जनता को मूलभूत सुविधाएं, स्वास्थ्य की अच्छी सुविधाएं, सड़क, पानी, बिजली, सब अच्छी सुविधाएं मिलेंगी। और
सबसे पहले किन चीजों पर ध्यान देना चाहिए, जो मेन चीजें हैं वो क्या क्या है?
सफाई व्यवस्था जो मोदी सरकार के एजेंडे में है, मैं समझता हूँ कि लखनऊ की सफाई व्यवस्था बहुत ही गंदी है और ख़ास करके प्रदूषण के मामले में लखनऊ बहुत गंदा हो चुका है। इससे स्वास्थ्य लोगों का बहुत ही प्रभावित हो रहा है, बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य की समस्याएं हो रही हैं, खास करके रिस्पायरेटरी ट्रैक की समस्याएं बहुत ज़्यादा हैं। तो इस पे देखते हैं सिटी सरकार।
चलिए, तो उम्मीद तो निश्चित है, क्योंकि इस बार उम्मीद और इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि सिटी में भी सरकार है, देश में भी आपकी सरकार है, प्रदेश में भी आपकी सरकार है। अगर ऐसे में कहीं भी जनता को उदासी महसूस होती है तो जिम्मेदारी आपकी होगी, क्योंकि ये सत्ता तक पहुंचाना जानती है तो जमीन पर भी लाना जानती है। के के सिंह जी मेरे साथ जुड़े हैं इस बीच गोरखपुर से। के के सिंह जी, मैं इस बार आपसे यही जानना चाहूंगी कि अब आपने कहा कि अब तक के हालात बद से बदतर थे, लेकिन अब जब प्रदेश में भी और सिटी में भी बीजेपी की सरकार बन रही है तो क्या उम्मीद है आपको?
उम्मीद तो बहुत कुछ है और सबसे अधिक मैं चाहता हूं कि जो आगामी लोकसभा चुनाव आने वाला है, जो 2014 का चुनाव बीता, उस पर माननीय प्रधानमंत्री जी कहते थे गुजरात मॉडल, गुजरात मॉडल। अब मैं चाहता हूं कि ऐसा कुछ मॉडल बने कि आगामी चुनाव में Uttar Pradesh मॉडल एक कह, कहें और वो उनके हाथ में है, करना उनको करना उनको है और ये भी नहीं कह के बच पाएंगे कि हमारी सरकार नहीं है।
जी।
तो बस मैं आगामी लोकसभा चुनाव, आगामी राजस्थान चुनाव और ये मध्य प्रदेश चुनाव में मैं माननीय मोदी जी और योगी जी के मुंह से ये सुनना चाहता हूँ Uttar Pradesh मॉडल।
बिल्कुल, चलिए, Uttar Pradesh मॉडल की इच्छा भी है लोगों की, निश्चित तौर पर गुजरात मॉडल कहा जाता है तो Uttar Pradesh मॉडल आखिर क्यों नहीं हो सकता? क्या कहेंगी आप राखी जी?
देखिए, मैं इसमें लक्ष्मी जी एक बहुत महत्वपूर्ण बात रखना चाहती हूँ कि ये जो मेयर के चुनाव होते हैं या जो सभासद के चुनाव होते हैं, ये व्यक्तिगत योग्यता के आधार पर होने चाहिए, क्योंकि ये जो कार्य जिन्हें करने हैं, ये कार्य इन्हें करवाने हैं, तो उनमें मैनेजमेंट, प्रबंधन का बहुत अच्छा गुण होना चाहिए। जो व्यक्ति इस प्रकार के कार्य करा सकते हैं, आपको नगर निगम को क्या करना है? कूड़ा प्रबंधन करना है, नाली निकासी देखनी है, देखना है शहर में हरियाली हो, स्वास्थ्य हो, सुरक्षा।
मूलभूत सुविधाएं हैं, बिल्कुल मूलभूत सुविधाएं हैं तो देनी चाहिए। राहुल, देखा आपने हमारे साथ मेहमान जुड़े, उनका साफ तौर पर कहना है कि अब कोई ये टोपी ट्रांसफर नहीं होनी चाहिए। देश में आपकी सरकार, प्रदेश में आपकी सरकार, सिटी में भी आपकी सरकार सिर्फ इसलिए बन रही है कि हमें यूपी स्वच्छ चाहिए, स्वस्थ चाहिए और सुंदर चाहिए। राहुल।
तो सिटी सेंटर से जनता की राय लक्ष्मी उपाध्याय दे रही थी। अब भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी और वरिष्ठ पत्रकारों का पैनल हमारे साथ स्टूडियो में बैठा हुआ है। देवेंद्र जी, काफी देर से आप सुन रहे हैं, बारी भी आपकी है। क्यों जनता आपको बार बार, चाहे 2014, 17, क्यों मतलब जनता विश्वास क्यों नहीं कर रही आप पे? तो राहुल गांधी ने तो एक कहा था कि विचारधारा में कांग्रेस है, क्यों विश्वास नहीं कर रही, वजह क्या है? अब आप इस पर काम करना होगा ना। ईवीएम तो बहाना है, वोटर लिस्ट तो बहाना है, कुछ तो काम कीजिए। क्यों जनता नकार रही है आपको, वजह क्या है?
राहुल भाई,
हम्म
हम अपने प्रदेश के मतदाताओं का जो भी निर्णय है उसको सिरोधार करता हूँ, उसका सम्मान करता हूँ।
हम्म हम्म
जो हाँ एक चीज़ मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ कि विगत 2014 के चुनाव से
हम्म
जो देश के कुछ मीडिया हाउसेस को खरीद करके और कुछ उद्योगपतियों को, कुछ उद्योगपति, देखिए या तो बोलने दीजिए, हम हम आपको नहीं कह रहे हैं, कुछ मीडिया हाउस को कह रहे हैं।
ये फिर वही बात, ये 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 कब तक भ्रम में रहेंगे देवेंद्र भाई? भ्रम में कब तक रहेंगे? हाँ नहीं, किसी, ये तो भ्रम हो गया ना।
कुछ मीड देखिए, कुछ मीडिया हाउसेस को खरीद करके, कुछ उद्योगपतियों को खरीद कर करके जिस तरीके से देश के लोकतंत्र का गला घोटने की एक सोची समझी साजिश की जा रही है, भारतीय जनता पार्टी केवल एक अब इलेक्शन की मशीन बन के रह गई है।
हम्म हम्म हम्म
ये केवल और केवल इनका साम दाम दंड भेद, इनका ऊपर से लेकर नीचे की सारी लीडरशिप का एक ही केवल उद्देश्य है, किसी भी तरीके से चुनावों पे कब्जा किया जाए।
हम्म हम्म
असल में जनता हमारी बहुत भोली भाली है, कोई भी जनता को इमोशनल ब्लैकमेल कर सक कर लेता है। कांग्रेस पार्टी इस तरीके से खड़ियंड, इस तरीके से राजनीति में कभी विश्वास नहीं किया है। मैं कहना चाहता हूँ, सीधा आरोप है, आज हमारे भाजपा के वरिष्ठ प्रवक्ता, वरिष्ठ नेता, मैं मेरे बड़े भाई हैं आलोक अवस्थी जी, मैं यहाँ बैठे हुए इनका सम्मान के साथ आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ, क्या 2014 के चुनावों में आदरणीय मोदी जी ने, भाजपा ने जो देश की जनता से वादे किए थे मैनिफेस्टो में, एक भी वादा पूरा करने का काम किया हो, मैं राज से राजनीति छोड़ दूंगा।
हम्म हम्म
2017 के चुनाव में जो अपने लोक संकल्प पत्र में उन्होंने वादा किया था कि 15 जून तक मैं गड्ढा भरने का काम करूंगा, सारा का सारा गड्ढा मुक्त, गड्ढा युक्त सड़कें हैं। इन्होंने कहा था किसानों के कर्जे माफ करूंगा, कर्जे माफ किए हैं 10 रुपए, 15 रुपए, 4 रुपए, 2.5 रुपए।
दे, देवेंद्र भाई अब तो खिचड़ी पका दिए, मतलब केंद्र और राज्य को मिला दिया।
इन्होंने केवल ये ये और ये किसी भी संवै सुनिए, ये किसी भी संवैधानिक संस्थाओं में इनको विश्वास नहीं है।
एक मिनट देवेंद्र भाई, आपका समय समाप्त हो गया। देवेंद्र भाई, मैं आलोक जी से सवाल ले लूंगा,
पूरे संवैधानिक संस्थाओं को तार तार कर दिया है। आज Uttar Pradesh का राज्य निर्वाचन आयोग पहले ईवीएम कांग्रेस सरकार ने लाई थी, लेकिन तो आज कांग्रेस आज जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आखिर ईवीएम पे क्यों प्रश्न लगा हुआ है?
ये ले ले रहा, ये सवाल अंशुमान जी से ले ले रहा हूं। एक मिनट देवेंद्र जी, अब सुनना होगा आपको।
क्यों आज Uttar Pradesh राज्य निर्वाचन आयोग भारतीय जनता पार्टी के एजेंट के रूप में जो है काम किया है।
काश ये आप ग्राउंड पे बोलते। एक एक मिनट हो गया।
आज पूरे के, मैं खुद एक, एक कांग्रेस का कार्यकर्ता हूँ, पूरे के पूरा जो है हमारा इंदिरा नगर ऑफिसर जो कॉलोनी है, सारा का सारा कॉलोनी चुनाव जो है मतदाताओं से अलग
वीर रस में है अभी।
बस अंशुमान जी से पूछ लेते हैं,
था।
अभी
वरिष्ठ
ये मैं कहना
अभी वीर रस
पत्रकार हैं,
चाहता हूँ,
में।
निकाय चुनाव को जान भी रहे अच्छे से।
ये भारतीय जनता पार्टी की जो राजनीति है ना, ये बहुत, मैं कहना चाहता हूँ, झूठ फरेब मक्कारी जालसाजी धुरतई चोरी और चकारी ये बहुत दिनों तक नहीं चलता है।
हाँ।
जब खुलता है ना तो बहुत तकलीफ देता है। आने वाले 18 तारीख को मैं आप सभी को जवाब दूँगा कि जो है गुजरात में जब भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो जाएगा।
एक मिनट एक मिनट, ठीक है। लक्ष्मी उपाध्याय कुछ आंकड़े लेकर आ रही हैं देवेंद्र जी, लक्ष्मी उपाध्याय हमारी सहयोगी हैं, उसके बाद अंशुमान शुक्ला से ये पूछेंगे, वरिष्ठ पत्रकार हैं, कि वाकई लोकतंत्र पर कब्जा किया जा सकता है, जहां जनता लोगों को चुनती है, कब्जा कैसे हो सकता है? लक्ष्मी, क्या जानकारी है आपके पास, दर्शकों को दीजिए।
बिल्कुल राहुल, एक अहम आंकड़े हमारे पास आ रहे हैं जो कि ग्राफिक के जरिए समझाएंगे अपने दर्शकों को। पल पल की अपडेट Bharat Samachar दे रहा है। ये मैं ग्राफिक के जरिए आपको समझाने की कोशिश करूंगी। नगर निगम के आंकड़े हमारे पास आए हैं। बीजेपी तेरह पर आगे चल रही है, समाजवादी पार्टी का सुपड़ा साफ हो चुका है यानी शून्य है। बीएसपी आप देख रहे हैं तीन पर आगे चल रही है। और अगर हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस भी अपने साथी की तरह यानी समाजवादी पार्टी की तरह राहुल जीरो हो चुकी है। ये नगर निगम के आंकड़े हम आप बाकायदा आपको दिखा रहे हैं। अब हम आपको नगर पालिका के बारे में भी बताएंगे। ये देखिए आंकड़े आपके सामने हैं नगर पालिका के। यहाँ भी बीजेपी को तो बड़ा निश्चित है क्योंकि बीजेपी आप देख रहे हैं यहाँ पर 68 यानी अड़सठ पर बीजेपी है। ये देखिए आंकड़े लगातार मैं आपको दिखा रही हूँ। समाजवादी पार्टी यहाँ थोड़ा ठीक है, 26 पर आगे चल रही है, ये देखिए आप देख सकते हैं। और बीएसपी समाजवादी पार्टी से पीछे यानी 23 पर है। कांग्रेस पार्टी की बात कर लें तो ये सबसे पीछे है राहुल, चार हैं मात्र, चार, और अन्य अन्य तब भी आगे हैं, चौंतीस पर हैं राहुल। तो ये हमारे पास लगातार आंकड़े हैं जो कि हम दे रहे हैं। और नगर निगम पंचायत के आंकड़े भी हमारे पास हैं, वो भी हम समझाने की कोशिश करेंगे, जिनमें बीजेपी इसमें भी राहुल आगे ही नजर आ रही है। 125 यहां पर बीजेपी के पास है, 125, और समाजवादी पार्टी चौसठ पर पहुंची है, ये आंकड़े आप देख सकते हैं। और बीएसपी समाजवादी पार्टी से आगे यानी 107 पर है, और कांग्रेस यहां पर राहुल 11 पर नजर आ रही है, यानी कि तीनों में ही। और अदर की बात करें तो यहां पर 105 पर है। और आप साफ तौर पर देख सकते हैं राहुल, हर में बीजेपी को तंगड़ी बढ़त मिलती नजर आ रही।